Hello my dear student of class 9. This is chapter 3, Iswaran the Storyteller from Moment Book. This story is written by R.K. Lakshman. So student, first of all, one question is arising here, who is Iswaran? Iswaran कौन है? Iswaran एक स्टोरी टेलर है जो अपनी कहानियों से लोगों को मन में क्यूरियोसिटी को भर देता है। कहानी को एक्सप्रेस करने का स्टाइल एकदम बेहतरीन, लाजवाब होता है इसका। और महेंद्र के साथ जो जो घटनाएँ होती है, महेंद्र के जीवन में जितने भी इंसिडेंट होती है और जितनी भी कहानियाँ Iswaran के द्वारा महेंद्र सुना था, वो सारी कहानियों को, सारी घटनाओं को, सारे इंसिडेंट को जो उसके लाइफ में घटी थी, ये सारी कहानियाँ, सारे बातों को गणेश को बताया जा रहा है इस कहानी के माध्यम से। आइए आगे देखते हैं क्या होता है। One night Mahendra woke up from his sleep and saw a dark cloudy form. एक रात क्या होता है, महेंद्र रात में जग जाता है, उसकी नींद खुल जाती है एंड शॉ, और वो देखता, क्या देखा, वो देखता है कि बादल से बने हुए, काले घने बादल से बने हुए एक आकृति को देख लेता है, एक रूप को देख लेता है और उस रूप को देख करके वो भयभीत हो जाता है। और भयभीत होने के बाद क्या होता है, he broke out into a cold sweat. और उस बादल से बने हुए आकृति को देख करके वो इतना घबरा जाता है और उसके शरीर से पसीने निकलने शुरू हो जाते हैं और उसे वो भूत समझ बैठता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन है, वाज it a ghost, तो क्या सच में भूत था या नहीं? तो आइए स्टोरी को पढ़ते हैं तो पता चलेगा कि महेंद्र सच में भूत को देखा या नहीं देखा। तो आखिर क्या हुई, क्या वजह है, स्टोरी को डिटेल्स में जानते हैं तो समझ में आएगा। और वाकई में स्टोरी बहुत इंटरेस्टिंग है, तो लगे रहिए मेरे साथ। The story was narrated to Ganesh by a young man Mahendra by name. जैसा कि मैंने पहले आपको बताया कि यह स्टोरी किसी को कही जा रही है। किसको कही जा रही है? ये स्टोरी बताई जा रही है, कही जा रही है किसको? गणेश को। और स्टोरी कौन कह रहा है? महेंद्र। महेंद्र के जीवन में जो घटनाएं घटी हैं, ये सारी बातों को गणेश को बताया जा रहा है। और महेंद्र यहाँ पे कहते हैं क्या कि he was a junior supervisor in a firm which offered on hire supervisors at various types of construction sites, factories, bridges, dams and so on.
महेंद्र कहता है कि वो एक जूनियर सुपरवाइज़र था किसी कंपनी में, और कंपनी क्या करती है, बहुत सारे सुपरवाइज़रों को नियुक्त करती है, हायर करती है कंस्ट्रक्शन साइट में भेजने के लिए, देखभाल करने के लिए कि वहाँ की एक्टिविटी कैसे हो रही है, नहीं हो रही है। तो कंस्ट्रक्शन साइट में भेजने के लिए बहुत सारे सुपरवाइज़रों की ज़रूरत पड़ी एक कंपनी को। तो जैसे कि फैक्ट्री का अगर निर्माण हो रहा है, कहीं पे ब्रिज का निर्माण हो रहा है, कहीं पे डैम का निर्माण हो रहा है, तो इन सब जगहों पे काम को कराने के लिए कंपनियाँ क्या करती है, सुपरवाइज़र को नियुक्त करती है। उसी तरीके से महेंद्र को भी अपॉइंट किया गया था। Mahendra's job was to keep an eye on the activity at the work site. Mahendra का काम सिर्फ इतना था कि वर्क साइट पे जितने भी एक्टिविटी हो रहे हैं, वहाँ के वर्कर्स का क्या हरकतें हैं, वर्कर्स सही से काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, काम सही से हो पा रहा है कि नहीं हो पा रहा है, ये सारी एक्टिविटी पे नज़र रखने की इसकी ड्यूटी थी। He had to keep moving from place to place every now. वो क्या करता था, एक जगह से दूसरे जगह इधर उधर उसे होना पड़ता था। क्यों? क्योंकि then as order by his head office, जैसे ही अगर हेड ऑफिस से ये आदेश हो जाता था कि इस कि महेंद्रास को आज यहाँ ड्यूटी परफॉर्म करना है, तो वो आदेश पाते ही वहाँ चला जाता था। फिर कहीं और कंस्ट्रक्शन साइट में अगर उससे ड्यूटी मिल जाता था तो वो दूसरे कंस्ट्रक्शन साइट में चला जाता था। तो इस तरीके से ऑर्डर मिलते ही वो अपना जगह बदल लिया करता था या या कंपनियाँ उसे भेज दिया करती थी दूसरे साइट पे। जैसे कि यहाँ पे बताया गया है, from coal mining area to railway bridge construction site. अब अचानक वो काम कर रहा है कहाँ पे, जैसे कि कोल माइनिंग, अब कोयले के खदान में काम कर रहा है, वहाँ पे सुपरवाइज़र के पोस्ट पर है। अब कंपनी कह देता है कि नहीं, अब जाना है रेलवे ब्रिज कंस्ट्रक्शन साइट में जाना है, तो अब वो वहाँ जाता था। From there after a few months to chemical plants which was coming up somewhere. लेकिन कुछ महीने से वो एक केमिकल प्लांट के यहाँ पर है, वहाँ पे वो काम कर रहा था। He was a bachelor, वो एक बैचलर है, अनमैरिड है। His need was simple, उसकी जो आवश्यकताएँ थी वो बहुत सिंपल और साधारण थी। And he was able to adjust himself to all kinds of odd condition.
वो किसी भी परिस्थिति में अपने आप को ढाल लेता था। ऐसा नहीं था कि वो सुपरवाइज़र के पोस्ट पे है तो उसके लिए हाई लेवल की सब कुछ एकोमोडेशन अच्छा होना चाहिए था, कंपनी उसे अच्छा एकोमोडेशन दे तभी वो आएगा, ऐसा नहीं था कि अगर वहाँ पे परिस्थिति सही नहीं है, अब वो ब्रिज बनाने जा रहा है तो वहाँ पे अगर साधन नहीं है, कंपनी की तरफ से साधन नहीं मिल पाया, तो वो उसी जो ही है प्रेजेंट में वो अपने आप को ढाल लिया करता था। इसलिए यहाँ पे लाइन कही गई है कि he was able to adjust, वो अपने आप को एडजस्ट कर लेता था all kinds of odd condition. अगर कंडीशन उसके लायक नहीं है लेकिन फिर भी वो अपने आप को एडजस्ट कर लेता था उस परिस्थिति में। Whether it was an ill equipped circuit house, अगर कहीं पे अच्छा एकोमोडेशन नहीं है, कंपनी उसे अच्छा रूम नहीं दे पाई, तो वो क्या करता था, टेंट में भी अपने जीवन को बिता लेता था कुछ समय के लिए। Makeshift canvas tent in the middle on the stone quarry. Quarry का मतलब यहाँ पे माइन होता है बच्चों, ठीक है। कभी-कभी क्या होता था, कोयले के खान के बीचों बीच में भी वो टेंट बना करके रह करके अपने जीवन को बिता लिया करता था। But one asset he had was his cook Iswaran. लेकिन एक उसका एक अस्थाई संपत्ति के रूप में एक चीज़ हुआ करती थी, वो कौन है? उसका रसोइया, उसका कुक, जिसका नाम था ईश्वरन। तो अब पता चला ईश्वरन कौन है? ईश्वरन महेंद्र का कुक है। Clear? The cook was quite attach to Mahendra. जो कुक था वो महेंद्र से काफ़ी घुला मिला था, काफ़ी उसके संपर्क में रहा करता था। And followed him uncomplainingly wherever he was posted. और महेंद्र की पोस्टिंग जहाँ भी हुआ करती थी वो बिना किसी कंप्लेन किए हुए, बिना किसी संकोच किए हुए उसके साथ वो चल दिया करता था। He cooked for Mahendra, वो महेंद्रा के लिए खाना पकाया करता था। वॉश्ड his clothes, उसके कपड़े धोया करता था। Chatted away with his master at night, अपने मालिक के साथ रात में बातें किया करता था। He could weave out endless stories and anecdotes on varied subjects. और क्या करता था वो, न जाने कई सब्जेक्ट पर, कई टॉपिक पे कहानियों को बुना करता था। उसके दिमाग में बहुत सारी कहानियाँ आ जाया करती थी और कहानी ऐसा हुआ करती थी कि जिसकी समाप्ति नहीं होती थी, माने एंडलेस स्टोरी, एक पर एक, एक पर एक वो स्टोरी को बनाया जाता था। यानी कि स्टोरी बनाने में वो माहिर था, एक्सपर्ट था, उसकी कहानी ख़त्म नहीं होती थी। और उसके साथ साथ उसकी कहानियाँ कैसी होती थी, रोचक हुआ करती थी, ताकि जो सुन रहा है उसे उबाऊ नहीं महसूस हो, बोरिंग फील ना हो। क्लियर?
Iswaran also had amazing capacity to produce vegetable and cooking ingredients. Iswaran में एक और ख़ास बात थी, एक अजीब सी उसके पास क्षमता हुआ करती थी कि बहुत जल्दी वो क्या करता था, खाने के आइटम को जुगाड़ कर लिया करता था। क्योंकि नए जगहों पे जाना और वहाँ के लोकेलिटी को समझना कि कहाँ पे कौन सा सामान मिल रहा है, नहीं मिल रहा है, तो ये Iswaran के लिए बहुत छोटी मोटी चीज़ थी। वो खुद जुगाड़ लगा लेता था कि कौन सामान कहाँ पर है, कैसे लाना है, क्यों, तो वो जुगाड़ ठीक बैठा लेता था। इस बात को देख करके महेंद्र बोलता है क्या कि मुझे हैरानी होती थी इसके इस क्षमता को देख करके, इस कैपेसिटी को देख करके कि ये ये बंदा कैसा है जो नए जगहों पर भी आकर के कुकिंग के इंग्रेडिएंट को, सामग्री को वो जुगाड़ अच्छे से कर लेता है। Seemingly out nowhere in the middle of the desolate landscape with no shops visible for miles around. कहा जाता है क्या, महेंद्र कहता है कि एक ऐसी जगह पे आ गया जहाँ पे बहुत, जहाँ पे सुनसान जगह पे आया और सुनसान जगहों पे दूर दूर तक ना तो कोई दुकान है, ना ही कोई चीज़ है और कोई चीज़ मील दूरों तक नहीं दिखाई दे रही है, लेकिन फिर भी वो क्या करता है, खाने की सामग्री को वो जुगाड़ कर लेता है। तो ये चीज़ को देख करके वो महेंद्र कहता है कि मैं हैरान रह जाता हूँ कभी-कभी। He would miraculously conjure up the most delicious dishes made with the fresh vegetable within an hour of arriving at the zinc sheet shelter at the new workplace. अब यहाँ पर महेंद्र कहता है क्या कि जैसे मैं न्यू प्लेस पे आया और जिंक शीट का मतलब होता है, जिंक शीट शेल्टर का मतलब होता है टेंट। तो जब टेंट पे और न्यू प्लेस पे आया, वहाँ पे कंपनी ने अच्छा एकोमोडेशन प्रोवाइड नहीं कर सकी महेंद्र के लिए, तो टेंट में ही उसे रहना पड़ा। तो एक ही घंटे के अंदर में न जाने Iswaran में क्या जादू थी। मेरा कंजर्व का मतलब होता है कि उसके अंदर एक चमत्कारी ढंग से वो ऐसे जादू किया कि लग रहा है कि सारे सामान को इकट्ठा कर लिया अपने जादू से। उसे ऐसा लगा कि पता नहीं इतना जल्दी कोई, इतना दूर तक कोई शॉप नहीं है, कोई सामान मुझे नज़र नहीं आ रही है, लेकिन फिर भी Iswaran क्या किया कि एक घंटे के अंदर में इतना फ्रेश वेजिटेबल ले आया और खाना को तैयार कर दिया। इस चीज़ को देख करके महेंद्र जो है दंग रह जाता है और कहता है कि वाकई में तुमने तो बहुत चमत्कारी ढंग से और जादू से लग रहा है कि तुमने सारे सामान को एकत्रित कर लिया और खाना भी तैयार तुमने कर दिया। Mahendra would be up early in the morning. Mahendra क्या करता था, सुबह सुबह उठ जाया करता था, लीव फॉर द वर्क, अपने काम के लिए, क्योंकि उसे काम में जानी पड़ती थी, और ब्रेकफास्ट के बाद अपने काम में वो चला जाया करता था।
Carrying some prepared food with him, और अपने साथ में क्या करता था, कुछ खाना भी ले लिया करता था। Meanwhile Iswaran would tidy up. अब इस बीच में Iswaran क्या करता था, जब अपने मालिक को खाना वाना खिला करके भेज दिया ड्यूटी पे, तो उस बीच में अब Iswaran का क्या ड्यूटी हुआ करती थी, Iswaran अपने आप को साफ करता, जो भी टेंट उसकी थी, टेंट खाना बनाते के दरमियान जो गंदा हो गया था टेंट को अच्छा से साफ उफ करता और मालिक के कपड़े को धोता और क्या करता, have a leisurely bath. Leisurely bath का मतलब अब अपने आप को आराम से नहाता था, ठीक है। Pouring several buckets of water over his head, और ना जाने कई सारे कई बाल्टी से वो अपने आप को नहाता था। और क्या करता था, muttering a prayer for a while. और बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं, आप लोग भी देखे होंगे कि कुछ लोग नहाते समय क्या करते हैं, कुछ एक मंत्र का उच्चारण करते हैं, ठीक है, भगवान का नाम लेते हैं, तो वो भी ऐसे ही किया, मटरिंग माने चैंट करना, तो भगवान के उच्चारण, भगवान के मंत्र का उच्चारण करता था। It would be a lunch time by then, उसके बाद लंच टाइम उसका हो जाए हो जाता था। आफ्टर ईटिंग, अब वो खाना खाने के बाद, लंच करने के बाद, he would be read for a while dozing off, फिर वो कुछ समय के लिए पढ़ता सोने से पहले, मतलब थोड़ा सा सोता था लेकिन सोने से पहले वो थोड़ा सा पढ़ भी लिया करता था। The book was usually some popular Tamil thriller running to hundreds of pages. वो बुक कौन सी थी, वो कौन से बुक पढ़ा करता था ज़्यादातर, वो तमिल थ्रिलर मतलब तमिल की स्टोरी पढ़ा करता था। तमिल की स्टोरी में क्या आता था कि बहुत सारे थ्रिलर होते थे, बहुत सारा रोमांच सस्पेंस हुआ करता था, ठीक है। और कहानी की जो बुक होती थी बहुत मोटे हुआ करती थी, न जाने कई सौ पेजेस की वो स्टोरी हुआ करती थी जिसे वो पढ़ा करता था। Its imaginative descriptions and narrative flourish would hold Ishwar in thrall, thrall. अब वो उस कहानी को पढ़ करके वो इतना मदहोश हो जाता था कि उसे उस सस्पेंस में वो खो जाता था और ऐसा लगता था कि उसे वो एब्जॉर्ब कर रहा है। जिस तरह से कहानी घट रही थी, कहानी को पढ़ता था तो वो उस कहानी में खो जाता था। हम लोग भी क्या करते हैं ना कि हम लोग को भी कोई कहानी पढ़ते हैं और अच्छा लग रहा है, अच्छा लग रहा है, तो और पढ़ते जाते हैं और पढ़ते जाते हैं और ये जानने की कोशिश करते हैं कि आगे अब क्या होगा, आगे अब क्या होगा। तो वही ये क्या करता है कि उसमें एकदम से वो खोल खो जाता है, बंद सा जाता है। His own descriptions were greatly influenced by the Tamil authors that he read. अब उस कहानी के में वो इतना खो जाता था और तमिल के जो अथर हुआ करते थे, जिसकी वो कहानी पढ़ा करते थे, उससे वो काफ़ी प्रभावित हुआ उसका जीवन। और जितनी भी कहानियाँ वो सुनाया भी करता था वो तमिल की स्टोरी से ही पहले पढ़ता था और उसी को कहानी को अपने मालिक को सुनाया करता था या औरों को भी सुनाया करता था।
When he was narrating even the small of incident, he would try to work in the suspense and surprise ending into the account. और कहानी पढ़ पढ़ के पढ़ पढ़ कर उसके अंदर उसके जीवन इतना प्रभावित हुआ कि किसी भी चीज़ को अगर, क्योंकि वो सस्पेंस कहानी पढ़ा करता था जिसमें थ्रिलर हो, रोमांच हो, तो उस कहानी को पढ़ते पढ़ते उसका जीवन इतना प्रभावित हो गया कि अगर छोटी सी चीज़ को कहना है अगर उसको, तो उसको बहुत ही घुमा करके रोमांचक तरीके से सस्पेंस उसमें भर देता था और उस चीज़ को बयान करता था। जैसे यहाँ पे एग्जांपल दे रहा है क्या कि for example, instead of saying that he had he had come across an uprooted tree on the highway, he would say, अगर मान के चले कि अगर सिर्फ उसको इतना कहना पड़े कि यहाँ पे कहानी एक छोटा सा एग्जांपल दे रहा है कि अगर Iswaran को इतना कहना था कि वो जा रहा था हाईवे पे और एक पेड़ रास्ते पे गिरा पड़ा था, ठीक है, गिरा पड़ा था, अगर इसी बात को Iswaran को अगर कहना होता तो Iswaran कैसे कहेगा इस चीज़ को। अब देखिए Iswaran का कहने का तरीका क्या है, बस ये स्टेटमेंट को कि वो जा रहा था और रास्ते पे पेड़ उखड़ा हुआ बीचों बीच पड़ा हुआ है, ठीक है। अब इस, इस छोटा सा लाइन है, इस छोटे से लाइन को Iswaran कैसे बयान करता था? पहले वो विथ आईब्रोज सुटेबली आर्क्ड, सबसे पहले वो क्या करता था, अपनी आँखों को एकदम आर्क कर लेता था, आर्क मतलब एकदम कर्व जैसा बना लेता था, ठीक है। उसके बाद क्या करता था, hands held out in a dramatic gesture, और अपने हाथ को इस तरीके से बाहर निकलता था, लग रहा था कि अब वो ड्रामा कुछ करने वाला है, माना ड्रामा के पोजीशन में आकर के बयान करता था। और कैसे कहता था, देखिए कैसे कैसे बयान करता है यहाँ पे, मतलब आँखों को, आंखें के आईब्रो को वो अर्क किया, कर्व बनाया और हाथों को बाहर निकाला, माने एक्सप्रेशन देने के लिए, और कहता है क्या, the road was deserted, road सुनसान थी, सड़क सड़कें सुनसान थी, and I was all alone, और मैं उस रास्ते पे अकेला था। Suddenly I stopped something that I looked an enormous bushy beast lying sprawled around across the road. और क्या बोला कि जैसे ही मैं रुका तो मेरी नज़र एक बहुत बड़े जानवर पर पड़ी, ऐसा लग रहा था कि वह ज़मीन पे पड़ा हुआ है।
I was half inclined to turn and go back. फिर मैंने, मेरे अंदर ये आधी सी इच्छा जगी कि मैं टर्न हो जाऊँ, वापस चली जाऊँ, चला जाऊँ। लेकिन but as I came closer, लेकिन जैसे ही मैं और नज़दीक उसके पास गया, I saw that it was fallen tree. तो मैं डर डर के, डर डर के जब मैं और उसके नज़दीक गया तब तो मुझे पता चला कि जा, ये तो पेड़ गिरा हुआ है। मैंने देखिए क्या हुआ कि यहाँ पे बस छोटी सी बात थी, कहने थे कि हाईवे पे वो जा रहा था और एक पेड़ अगर गिरा हुआ है तो इस बात को वो मालिक को कैसे बताता था कि वो गया तो उसको ऐसा लगा कि एक बहुत बड़ा जानवर है जो रोड पे पड़ा हुआ है, उसे डर लगा, लेकिन फिर भी धीरे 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 उस हिम्मत करके जब वो गया तो पता चला क्या कि जा, ये तो पेड़ गिरा हुआ है। मतलब वो इस तरीके से सस्पेंस भर देता था ताकि सुनने वाला भी और सुने और बोले कि आगे क्या हुआ और बताओ। वो इस तरीके से बयान करता। Mahendra would stretch himself back in the canvas chair. अब महेंद्र भी क्या करता था, अपने आप को आ, आ, उसी कैनवस में, माने उसी टेंट पे उसकी बातों को सुना करता था। हालांकि वो जानता था कि ये सब बकवास है, झूठा है, इतने सारे कहानियों को वो बना बना के कहता है, लेकिन फिर भी Iswaran के कहानियों को वो अनक्रिटिकली माने सुनता है। क्यों? क्योंकि वो बोरिंग फील नहीं होता है। वो इस तरीके से कहानी को भूनता है, उस इस तरीके से कहानी को जब रच रखता है उसके सामने ना, महेंद्र के सामने, तो उसको अच्छा लगता है, बोरिंग नहीं होने देता है। Clear? The place I came from the famous for timber. अब यहाँ से एक और कहानी शुरू होती है। अपने मालिक को बताता है, महेंद्र को बताता है क्या कि एक जगह है जिससे मैं आया करता था, वो जगह टिम्बर के लिए बहुत फेमस हुआ करती थी। Iswaran वुड बिगिन। अब Iswaran क्या करता है, एक और कहानी बताना शुरू करता है। There is a richly wood forest all around. और वो जो जगह है वो, वो जगह बहुत फेमस है लकड़ियों के मामले में। The logs are hauled on the lorries by the elephant. और जो लकड़ियाँ के जो लॉग होते हैं, जो लकड़ी का जो कुंदा होता है, उसे उठाया जाता है और उठा करके रखा जाता है, लॉरीज में रखा जाता है। किसके द्वारा? एलिफेंट के द्वारा, हाथियों के द्वारा वो लॉगों को उठाने का काम वहाँ होता है। They are huge well fed beasts. और आप तो जानते ही हैं कि जो एलिफेंट्स होते हैं वो बहुत खाने वाला बीस्ट होता है, बहुत खाने वाला जानवर होता है। When they turn wild even Most experienced mahout is not able to control them. और आपको क्या ये पता है कि जब हाथी अगर पागल हो जाता है, जब वो सनक जाता है, तो कितना बड़ा भी माहौत क्यों ना आ जाए। माहौत का मतलब क्या होता है? जो हाथी के ऊपर बैठता है, जो एलिफेंट के ऊपर सवार होता है और हाथी को कंट्रोल करता है, उसको माहौत बोलते हैं। तो कितना अनुभवी माहौत भी आ जाए तो उसे कंट्रोल नहीं कर सकता है। कब? जब हाथी पागल होने लगे। आफ्टर this prologue, अब इस प्रोलॉग को कहने के बाद, मैंने अप, अपना तो अपने बारे में तो बता दिया कि वो कहाँ से आया, क्या करता था, उसका जगह किसके लिए फेमस है, मैंने अपना इंट्रोडक्शन तो पहले वो दे दिया, ठीक है ईश्वरन। अब आगे अपनी कहानी को बढ़ाता है। After this prologue Iswaran would launch into an elaborate anecdote involving an elephant. अब क्या करता है, अपना इंट्रोडक्शन देने के बाद अब कहानी में फिर ट्विस्ट को लॉन्च करता है। अब कहानी क्या है, अब कहानी आ गया किस पे, एलिफेंट पे अब आ जाएगा। अभी तो अपना इंट्रोडक्शन दिया, अब कहानी आती है किस पे, एक हाथी पे आती है। One day a tusker, tusker मतलब होता है elephant. One day a tusker escape from the timber yard. एक दिन क्या होती है कि टिम्बर यार्ड से, टिम्बर मतलब जानते हैं जहाँ पे लकड़ी, लकड़ियों को काट काट के काट काट के उसके लकड़ी के कुंदा को रखा जाता है, कमर्शियल पर्पज़ के हिसाब से बेचा जाता है, तो उस जगह को क्या बोलते हैं, टिम्बर यार्ड बोलते हैं। क्लियर। तो टिम्बर यार्ड से क्या हुआ, एक हाथी जो है वो भाग गया वहाँ से, वहाँ से किसी तरीके से निकल गया। And began to roam about stamping on bushes. अब क्या हो गया, वहाँ से निकल करके वो इधर उधर भटकना शुरू कर दिया और अपने बड़े बड़े मोटे मोटे पैरों को छोटे छोटे बुशेस पे रख देता था। Tearing up, tearing up wild creepers, और जितने भी क्रीपर्स हुआ करते थे उसको उखाड़ देता था, फेंक देता था। ब्रेकिंग ब्रांचेस एट will, और जितने भी छोटे छोटे पौधों के ब्रांच हुआ करते थे या पेड़ों के ब्रांच हुआ करते थे उसको क्या करता था, वो तोड़ दिया करता था। You know sir how an elephant behaves when it goes mad. अब यहाँ पे ईश्वरन अपने मालिक से कहता है कि सर क्या आपको पता है कि एक हाथी जब पागल हो जाता है तो उसका बिहेव कैसा हो जाता है, क्या आपको अंदाज़ा है इसका? Iswaran would get so caught up in the excitement in own story that he would get up from the floor and jumped about. अब इस कहानी को कहते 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 अब क्या हो गया, इसको अब रियल में दर्शाने लगा। किसके सामने? अपने मालिक के सामने। और तुरंत क्या करता है, अपने चेयर से कूद जाता है। ठीक है, मालिक के सामने क्या करता है, कूद जाता है ज़मीन पर। जिस तरीके से एलिफेंट क्या करता है, अपने पैर को धड़ाम से पटकता है और छोटे छोटे जो बुशेज होते हैं वो क्या होता है, कुचला जाता है। उसी तरीके से वो क्या करता है, ज़मीन पे धड़ाम से कूद जाता है, माने एक्सप्रेशन शो करने की कोशिश करता है यहाँ पे। Clear. Iswaran would get so caught up. Iswaran क्या करता है, अपने आप को पूरे तरीके से उस स्टोरी में बांध लेता है, एक्साइटमेंट को अब बाहर निकालने की कोशिश करता है। Clear. And jumped out stamping on his feet, emulation on the mad elephant. जिस तरीके से पागल हाथी अपने पैर को ज़मीन पे पटकता है, उसी तरीके से ईश्वरन भी अब ज़मीन पे पैर को पटक पटक के एक्टिविटी शो करने लगा। The elephant reached the outskirt of our town. अब क्या हुआ, हाथी जो है टाउन के बाहर आने लगा, मतलब धीरे धीरे निकल निकल करके टाउन से बाहर आ गया। And breaking the fence all like the matchsticks. और जितने भी फेंचेस वगैरह थे सबों को तोड़ दिया करता था, मस्ती से तोड़ता था। ऐसा लगता था कि जैसे उसके सामने वो सिर्फ माचिस की तिल्लियाँ हों। ठीक है, ही वुड कंटिन्यू, और वो ऐसा कहानी को आगे बढ़ाते रहा, बढ़ाते रहा। Clear. It come the main road. अब क्या हो गया, हाथी जो है मेन रोड पे आया।